हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC के बारे में। यहाँ पर कुछ मेजर अपडेट्स निकल के आ रही हैं IRFC से रिलेटेड। आज के दिन भी एक अच्छी खासी तेज़ी IRFC के शेयर में देखने को मिली है। कल भी मैंने आपको यहाँ पे पूरा सिनेरियो बताया था IRFC का कि जो तेज़ी का माहौल है वो अब देखने को मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि अब यहाँ पे करीबन करीबन 20-25 दिन बाकी हैं बजट के लिए। उससे पहले एक अच्छी खासी रैली बनी रहेगी और साथ के साथ उसके बाद फिर तो वो अनाउंसमेंट पे डिपेंड करेगा ही करेगा। यहाँ पे कुछ मेजर अनाउंसमेंट्स अभी निकल के आ रहे हैं जो कि मैं इस वीडियो के थ्रू बताने वाला हूँ, तो पूरी वीडियो आप जरूर देख लीजिए, सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी कि कैसा मूवमेंट रहने वाला है। साथ के साथ वीडियो आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जल्दी से एक बारी आज के मार्केट सिनेरियो पर नज़र डाल लेते हैं। तो मार्केट आज कोई बहुत बड़ी तेज़ी तो नहीं दिखा रहा, लेकिन अगर आप देखोगे तो एक नॉर्मल 126 पॉइंट सेंसेक्स में अपसाइड क्लोजिंग हुई, निफ्टी 50 में 35 पॉइंट, निफ्टी बैंक जो कि आपको एट पार का सिनेरियो दिखा रहा था उसमें करीबन आधे परसेंट का मूवमेंट आ गया, और मिड कैप भी करीबन 73 पॉइंट के प्लस पॉइंट पे आपको यहाँ पे क्लोजिंग दिखाते हुए नजर आया है। वहीं कुछ स्टॉक्स थे जैसे कि HDFC Life, Power Finance, Max Financials और अगर मेट्रोपोलिस चार परसेंट से लेकर साढ़े चार परसेंट तक की तेजी दिखाई है और आज के दिन के टॉप गेनर की लिस्ट में शामिल हुए हैं। वहीं TVS Motor, M and M Financials, India Bulls Housing और श्रीराम फाइनेंस ढाई परसेंट से लेके तीन परसेंट तक की गिरावट दिखाते हुए नजर आए और आज के दिन के टॉप लूजर की लिस्ट में शामिल हुए। तो ये कुछ स्टॉक्स थे और ओवरऑल मैंने आज के दिन का माहौल आपको बता दिया कि कैसा रहा है। अब मैं आपको डायरेक्टली लेके चलता हूं कि IRFC में आज के दिन का माहौल कैसा रहा है। एक इंपॉर्टेंट अपडेट बता देता हूं, मैंने अपने दूसरे चैनल पर दूसरी वीडियो अपलोड कर दी है जिसमें मैंने टॉप पांच पेनी स्टॉक बताए हैं जो कि आप 2023 में कंसीडर कर सकते हो। और इन पेनी स्टॉक में ये नहीं है कि केवल प्राइस कम है इस वजह से ही रख दिया है, इनके फंडामेंटल्स अच्छे हैं दूसरे पेनी स्टॉक के कंपैरिजन में। साथ के साथ चांसेस ऑफ ग्रोथ बहुत ज़्यादा है क्योंकि इनका जो बिजनेस यहाँ से वो काफ़ी अच्छा खासा नज़र आ रहा है, ऑर्डर्स भी इनके पास अच्छे हैं। तो आप जाके देख लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक प्रोवाइड कराई हुई है, वहां से जाके आप चेकआउट कर लीजिए, आपको वीडियो अच्छी लगेगी। तो IRFC में आज करीबन ढाई परसेंट का अपसाइड मूवमेंट देखने को मिला, एक अच्छी तेजी देखने को मिली। आज चौंतीस रुपये के लेवल को भी क्रॉस किया था, यानी कि आज अगर आप देखोगे तैंतीस रुपये पिचहत्तर पैसे पर क्लोजिंग एग्जैक्टली हुई है, लेकिन लेवल आज थर्टी फोर का भी क्रॉस कर दिया, यानी कि एक अच्छी खासी जो माहौल बन रहा है IRFC में अब वो देखने को मिल रहा है। और यहाँ से जैसे जैसे बजट पास आएगा आपको यहाँ पे एक अच्छी तेजी और देखने को मिलती रहेगी।
जो पिछले एक महीने में आपको हाल फिलहाल में नेगेटिव रिटर्न्स नज़र आ रहे थे वो आज एट पार जैसी सिचुएशन पे आ गए हैं। यानी कि अगर आप देखोगे तो पिछले एक महीने में पॉइंट थ्री जीरो परसेंट का मूवमेंट है, यानी कि एट पार है। तो एक महीने में तो आपको कुछ रिटर्न नहीं मिले, लेकिन पिछले छः महीने में आपको बहुत ज़्यादा बेहतरीन रिटर्न्स मिल चुके हैं आईआरएफसी से, करीबन 71% के आसपास। और छः महीने में अगर 70-72% के रिटर्न मिल रहे हैं, वो भी रिस्क फ्री स्टॉक से, तो मेरे ख्याल से ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट आपके लिए बनता है अगर आपने शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट किया है तो। अब वॉल्यूम टॉपर की लिस्ट आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देखो कि आईआरएफसी जैसे शेयर में इतना ज़्यादा वॉल्यूम आ रहा है कि टॉप फोर अगर आप देखोगे प्लेसेस में से एक प्लेस आईआरएफसी का है वॉल्यूम टॉपर की लिस्ट में। Yes Bank number one, South Indian Bank second number, Suzlon Energy third और आईआरएफसी फोर्थ नंबर पर आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। अब मैं आपको यहाँ पे लेके चलता हूँ जो रिपोर्ट्स निकल के आ रही हैं उस पर, और एग्जैक्टली अब क्या चीज़ें हो सकती हैं, आपको अपनी पोजीशन कैसे बना के रखनी है बजट से पहले, बजट के बाद, वो सारी चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। आप यहाँ पे देखो कि आईआरएफसी के आईपीओ की कीमत जो थी वो पच्चीस रुपये से छब्बीस रुपये के शेयर पे तय की गई थी। आईआरएफसी भारतीय रेल के लिए फंडिंग की एक समर्पित इकाई है, यानी कि यूनिट है। इस कंपनी की स्थापना अगर आप देखोगे 1986 में की गई थी ताकि भारतीय रेल के लिए देश विदेश से पैसा जुटाया जा सके। अगर हम यहाँ पे माने इस कंपनी का जो एनपीए है वो शून्य है, यानी कि जीरो एनपीए पर ट्रेड करती है। रेलवे के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के लिए आईआरएफसी 45 से 55% तक की फंडिंग करती है। यानी कि आप जो मैं आपको बोलता रहता हूँ प्रीवियस वीडियोस में, इतनी बारी बोलता हूँ कि जितना भी अनाउंसमेंट होगा उसका डायरेक्टली और इनडायरेक्टली बेनिफिट आईआरएफसी को मिलेगा। वो इसीलिए मिलेगा क्योंकि रेलवे के इंफ्रास्ट्रक्चर की जो फंडिंग है उसमें 45 से 55% तो जो फंडिंग है वो आईआरएफसी ही करेगी। आईआरएफसी काफ़ी कम ब्याज दर पर लोन देती है। सरकारी गारंटी के एवज में यह कंपनी रेलवे को लोन प्रोवाइड कराती है। तो यहाँ से काफ़ी कम उस पे लोन पे प्रोवाइड कराती है, लेकिन इंटरेस्ट इनकम बहुत तगड़ी जनरेट हो जाती है क्योंकि अमाउंट बहुत ज़्यादा होता है। अगर हम यहाँ पे माने तो आईआरएफसी में मात्र 37 एम्प्लॉइज़ काम करते हैं, लेकिन इसका नेटवर्थ अगर आप देखोगे इकतालीस हज़ार फोर्टी वन थाउजेंड करोड़ रुपए के पार पहुँच चुका है। सरकार से मिली छूट के कारण इस कंपनी को टैक्स भी नहीं भरना पड़ता और किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको क्या ही चाहिए। एनपीए ज़ीरो है, नेटवर्थ इतनी ज़्यादा है, टैक्स पे नहीं करना पड़ता है। और अगर आप देखोगे तो सारी की सारी चीज़ें आपको बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन नज़र आती है और इसीलिए ये एक बहुत तगड़ी कंपनी बन जाती है इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए। अगर आप देखो पिछले महीने आईआरएफसी ने IIFC के साथ एक पार्टनरशिप की थी ताकि रेलवे की बुनियादी ढांचा परियोजना की फाइनेंसिंग भी की जा सके। 2019-20 और 2020-22 के दौरान परिचालन से आईआरएफसी का राजस्व इक्यावन प्रतिशत बढ़कर 20,302 करोड़ रुपए पहुंच चुका है और इसमें इसका अगर हम प्रॉफिट देखें तो लगभग लगभग डबल हो गया, 6090 करोड़ पर पहुंच गया है। तो आप ये समझ पा रहे होंगे कि आखिर जो आईआरएफसी है वो किस अकॉर्डिंग ग्रोथ दिखा रही है। वहीं अगर हम कुछ यहाँ पे प्रोजेक्ट्स के बारे में बात करें तो आप देख पाओगे कि इंडियन रेलवेज 2030 तक वर्ल्ड की लार्जेस्ट ग्रीन रेलवे बनने को रेडी हो चुकी है। यानी कि जिस अकॉर्डिंग इंडिया का फोकस है पूरी तरीके से पॉल्यूशन फ्री रेलवे बनाने का, वो 2030 तक अचीव हो जाएगा। करीबन बत्तीस हज़ार के किलोमीटर का जो ओवरऑल इलेक्ट्रीफाइड आपको जो रेलवे ट्रैक देखने को मिलेगा वो करीबन आठ साल में कंप्लीट होते हुए नज़र आ जाएगा। इसमें अगर आप एक चीज़ और ध्यान रखोगे तो आपको पता चलेगा यहाँ पे जो दूसरी कंपनीज हैं उनको भी इनडायरेक्टली बेनिफिट मिलेगा, यानी कि जो ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट्स पर बहुत ज़्यादा फोकस करती हैं या सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट्स पर बहुत फोकस करती हैं। तो 2023 में आप एक थोड़ा सा माइंड में ये लेके चलिए कि जो एलोकेशन है पोर्टफोलियो में वो अपना रेलवे का थोड़ा सा इंक्रीज़ करिए, साथ के साथ जो ग्रीन एनर्जी जो आपको यहाँ पे अगर आप देखोगे सोलर एनर्जी, तो ऐसी स्टॉक्स थोड़े थोड़े से इंक्रीज़ करते रहिए क्योंकि इनका जो फ्यूचर है वो बहुत ज़्यादा ब्राइट नज़र आता है। तो मैंने यहाँ पे आपको रिपोर्ट बताई, साथ के साथ एक रिपोर्ट भी मैंने ऑलरेडी आपको बताई थी कि जो आईआरएफसी है बाकी और भी कंपनीज के साथ साथ यहाँ पे इतना तगड़ा जो डिविडेंड है वो पे किया है इस बारी सेंटर को, तो यहाँ से चांसेस है कि जो क्यू थ्री इसके आएंगे बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन आने वाले हैं। चांसेस नज़र आते हैं कि इस बार की जो नेट प्रॉफिट होगी वो पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ सकती है। रेवेन्यू यहाँ पे अच्छा खासा इंक्रीज हो सकता है, साथ के साथ आपको फिर से एक बारी जो डिविडेंड है वो देखने को मिल सकता है, ऐसे चांसेस लगाए जा रहे हैं। बाकी तो जब इसका क्यू थ्री आएगा एग्जैक्ट सिनेरियो पहले से ही पता चल जाएगा। उससे पहले भी अगर आप देखोगे तो बजट वाला भी सीन यहाँ पे अच्छा खासा बन ही रहा है। तो आईआरएफसी काफ़ी ज़्यादा अभी हाईलाइटेड शेयर है, इसमें वॉल्यूम आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, ट्रेडिंग अच्छी खासी इसमें देखने को मिलने वाली है, तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर अपनी अपनी पोजीशन बना लीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।